प्रति दिन की तरह अर्थ व्यवस्था की आर्थिक शब्दावली प्रोग्राम के अंतरगत आज का हमारा टोपिक ग्रेशम का नियम है तो चलिए शुरू आत करते हैं आज के टोपिक की ग्रेशम का नियम क्या हैं? यदि किसी समय बजार में अच्छी वा बुरी मुधराइं दोनों एक साथ चल रही हूँ तो बुरी मुधरा अच्छी मुधरा को चलन से बाहर कर देती है गोल्ड, डैश, हर देश का स्वर्ण मान अलग-अलग होता है प्रतियक देश चल रही कुल मुद्रा की कुलना में एक तैस्वर्ण भंडार रखता है गोल्ड स्टैडर कहलाता है कोर सेक्टर, अध्योगिक विकास हेतु कुछ आधरभूत उध्योगों की जरूरत होती है जैसे सिमेंट, लोहा, इसपात आदी इन उध्योगों को कोर सेक्टर कहा जाता है Agronomics, यह किसी श्रमिक की कार्यक शमता वह उनके द्वारा किये जाने वाले वास्तविक कारियों के मध्य संबधों का अध्ययन Agronomics कहलाती है इसके अध्ययन का उद्देश्य कार्यक शमता में विद्वी होती है तो यह था हमारा आज का टौपिक उम्मीद है यह लेक आपको पसंद आया होगा इस वीडियो में किसी बात की समस्या हो तो आप कॉमेंट बॉक्स में इसका उत्तर अवश्य दे अगले वीडियो में हमारा टॉपिक उत्पाद संग क्या है रहेगा साथ ही आप अन्य टॉपिक को पायल आयेस की प्लेलिस्ट में जाकर देख शक्ते है और आप सभी से निवेदन है कि आप पायल आयेस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें जिससे हमारी आने बाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए अन्य बाद